भाइयों बहनों, प्रेज The Lord, सभी को जय मसीह की। आशा करते हैं आप लोगों को हमारा चैनल बहुतायत से प्रभु के आशीष दे रहा है और आप और आपका सारा परिवार बहुतायत से प्रभु में आशीषों को पा रहे हैं। आज का जो वीडियो संदेश हमने बनाने का सोचा है, ये आज की मसीही सुसमाचार को जो लोग गुमराह करते हैं और आज के समय में जैसे यीशु ने कहा था, बहुत से झूठे मसीह और झूठे भविष्यवक्ताएं उभर आए हैं, निकल आए हैं। और जब मसीह थे उस समय भी थे, और जब मसीह ने प्रेरितों को ठहराया था, अपने चेलों को ठहराया था, उस समय भी वो अन्य जातियों में और अपने मसीही जो शुरू के जो यहूदी थे, जो प्रभु के वचन पर विश्वास कर रहे थे, उनको भी भरमाने के लिए वो एंटी क्राइस्ट की आत्माएं, वो मसीह विरोधी की आत्माएं, वो अंधकार की दुष्ट आत्माओं के प्रभावित करने वाली आत्माएं जो मसीह के वचन को मरोड़ कर, तोड़ कर पेश करती हैं और बहुत सी ऐसी शिक्षा प्रदान करती हैं जो इंसान को सही और गलत के बीच में ला खड़ा करती हैं। और इंसान परमेश्वर के सच्चे वचन जो पवित्र आत्मा के द्वारा हमें मिला है और जिसमें हम सेंध में बुलाए गए हैं, उसको छोड़कर हम उन झूठे मसीहियों और झूठे भविष्यवक्ताओं के फेर में पड़ जाते हैं। और इसके विषय में पौलुस ने हमें चेताया था कि शैतान जो है हमारा भरमाने वाला है, सारे जगत का जो ठोकर का कारण है, जो अंधकार का जो राजा है, जो इस संसार का जो ईश्वर है, जो पाप, मृत्यु और हर एक बुराई के पीछे है और जो ईश्वर के सेवकों को नापसंद करता है और उनको भरमाने के लिए तमाम युक्तियां करता है। तो हमें सावधान रहना है, क्योंकि शैतान एक फाड़ खाने वाले शेर के समान बाट जोहता है कि कैसे एक विश्वासी को फाड़ डाले। परंतु हम जो मसीह की तरह बुलाए चुने गए हैं, यदि हम परमेश्वर के वचन में बने रहेंगे तो हम शैतान को परमेश्वर के वचन की सहायता से फाड़ और चीर डालेंगे और अपने पाँव के द्वारा उसको कुचलेंगे और अपने पाँव की पीढ़ी कर देंगे। तो ये इसके लिए हम लोग परमेश्वर का वचन देखेंगे। गलातियों की पुस्तक अध्याय एक और पद संख्या छः से नौ, ये हम लोग पढ़ लेंगे और देख लेंगे कि पौलुस कैसी चिंता प्रकट करता है विश्वासियों के लिए उस जमाने के, आज के ज़माने के अंतिम दिनों के, और जो अन्य जाति भाई बहन जो आज बुलाए गए हैं मसीह यीशु में, उनके लिए कैसी चिंता प्रकट करता है। वचन यह ऐसा कहता है, मुझे आश्चर्य होता है कि जिसने तुम्हें मसीह के अनुग्रह में बुलाया उससे तुम इतनी जल्दी फिर कर और ही प्रकार के सुसमाचार की ओर झुकने लगे, परंतु वह दूसरा सुसमाचार है ही नहीं। पर बात यह है कि कितने ऐसे हैं जो तुम्हें घबरा देते और मसीह के सुसमाचार को बिगाड़ना चाहते हैं। परंतु यदि हम या स्वर्ग से कोई दूत भी उस सुसमाचार को छोड़ जो हमने तुमको सुनाया है कोई और सुसमाचार तुम्हें सुनाए तो शापित हो। जैसा हम पहले कह चुके हैं वैसा ही अब फिर कहता हूँ कि उस सुसमाचार को छोड़ जिसे तुमने ग्रहण किया है यदि कोई और सुसमाचार सुनाता है तो शापित हो। तो भाइयों बहनों, यह हम लोग साफ साफ देखते हैं, जिस सुसमाचार को हमने ग्रहण किया वो यीशु नासरी, वो गलील का यीशु, वो परमेश्वर का पुत्र जो क्रूस मृत्यु के द्वारा पुनरुत्थान को प्राप्त कर हमारे पापों को क्रूस पर मिटाता है, शैतान के कामों को नाश करता है और उसके मर के जी उठने से हमारे पाप धुल जाते हैं और उसमें मनन जीवन पाते हैं। उस सुसमाचार को छोड़ यदि कोई और मनुष्य हमें अपना सुसमाचार सुनाता है जो पवित्र आत्मा के विरोधी हैं, जो वचन के विरोधी हैं और पवित्र शास्त्र के व्यवस्था और वचन और पवित्र आत्मा के अभिषेक के विरोधी हैं, जो मनुष्य की कल्पनाओं से हैं, जो अपने आप को झूठे मसीह, झूठे भविष्यवक्ता कहते हैं, जो बाहर से तो हम जैसे भेड़ और प्रभु के चरवाहे कहलाते हैं, परंतु अंदर से फाड़ खाने वाले लोमड़ी और भेड़िए हैं और वह हमें घबरा देते हैं, वह हमें भटका देते हैं। और इसके विषय में प्रभु ने कहा है कि हम इनके वचनों के ध्यान ना दें, वचनों पे ध्यान ना दें। तो भाई बहनों, हम लोग सचेत रहें, अपने शरीर, आत्मा, मन, हृदय, प्राण, सांसों को पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा के हाथों में सौंप दें और भरमाए ना जाएं और सब कुछ परमेश्वर के अपने सारा बोझ और चिंताओं के साथ सौंप दें और वह हमें बचाएंगे। हम किसी भी भटकाने वाली आत्माओं के प्रति ना करें। इस सुसमाचार को छोड़, चाहे कोई कहता है कि मैं स्वर्ग से उतरा हूँ, मैं स्वर्ग गया हूँ, मैं नरक गया हूँ, मैं दूत हूँ, मैंने दूत को देखा है, मैंने कुछ भी देखा है, मैंने ये पाया वो पाया है, हम इस सुसमाचार के छोड़ और किसी पर विश्वास ना करें। हम बस परमेश्वर पर विश्वास करें, यह परमेश्वर पे, उसके पुत्र हमारे उद्धारकर्ता मसीह यीशु पे और पवित्र आत्मा पे, और सारा बोझ और चिंता उन्हीं पर डाल दें। और यदि परमेश्वर किसी को हमारी अगुवाई के लिए ठहराएगा तो परमेश्वर आप ही हमें सारी सच्चाई की ओर प्रकट करेगा और हम उससे सहायता मांगेंगे कि प्रभु जो भी सच्चाई है हमें उसकी ओर ले चलिए, प्रकट करिए। यदि आपने किसी को नियुक्त किया हमारे अगुवाई मार्गदर्शन करने के लिए तो आप ही हमें प्रकट कीजिए। हम आपके पीछे होने के कारण ही उस मनुष्य के पीछे चलेंगे क्योंकि आपने ठहराया है। लेकिन यदि आप हमें प्रकट नहीं करते और वो मनुष्य कोई और सुसमाचार सुनाता है तो हम उसका इनकार करते हैं और हम अपना इनकार करते हैं और आपका क्रूस उठाते हैं प्रभु, और अपना क्रूस उठाते हैं प्रभु, कि हम तेरे लिए जिएं, तेरी बड़ी दया में मरे और जिएं प्रभु, और तेरे वचन यीशु मसीह और पवित्र आत्मा पर विश्वास करते हैं प्रभु, जो हमारा छुड़ाने वाला है पाप के दासत्व से और अनंत जीवन की ओर हमें ले जाने वाला है। तो हर एक सुनने वाला इस मैसेज के द्वारा बहुत की आशीष पाए और झूठे मसीह और झूठे भविष्यवक्ताओं का सामना जब होता है तो तैयार रहे कि कैसे उन मसीह विरोधियों का विरोध करे जो अंदर से फाड़ खाने वाले भेड़िए और लोमड़ी हैं, लेकिन बाहर से मसीह के चरवाहे और भेड़ प्रतीत होते हैं। तो हर एक सुनने वाला प्रभु में आनंदित रहे और सचेत रहे और सतर्क रहे। आमीन।